सुरामेरयमज्जपम्मदट्ठानं वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। सुरामेरयमज्जपम्मदट्ठानं वेरमणि सिक्खापदं समादि।
हाँ परिहार जी आइए।
जी सर।
अब वहाँ इसको हटाओ।
सभी साथियों को जय भीम, नमो बुद्धाय।
इसको हटाओ। क्यों?
ये जो विदा पीपल समण संघ का कंसेप्ट बहुत ही इजी और आसान है, समझने में कोई समस्या नहीं है। पहले भी आप डेली सुनते हैं।
तुमको बस सुनना ही है ना। तो सुन ले।
क्या है कि इसकी जरूरत क्यों पड़ी और ये है क्या? समण संघ हमारा पुरखों का, हमारे जो दादे परदादे या ऐसा का वो और भी पुरखे कहें और पीछे से कब से चला रहा है, बुद्धा से भी पहले चला आ रहा है। तो इस संघ, समण संघ को हमने रिवाइव किया है, हमने याद किया है और हमें लगा कि अब जो हालत जैसी हो रही है कि समण संघ को याद करके जो हमारी, जब हमारी संघ शक्ति थी, ताकत थी, तो उसी से हम दोबारा से अपनी ताकत को प्राप्त कर सकते हैं। जरूरत क्यों पड़ी? जरूरत इसलिए पड़ी है कि आज सत्तर साल हो गए और सब कुछ हो रहा है। हमारे इतने संगठन है, इतनी पार्टियां भी है, हमारे इतने नेता है, पूरी रिजर्वेशन है हमारी, एक सौ इकतीस एमपी है, पूरे ग्यारह सौ के लगभग शायद एमएलएज हैं और इतने सारे संगठन हैं। इनके होते हुए भी हमारी हालत क्या हो रही है, जो, जो समन लोग है या S C S T O B C है, उनके अधिकार जो है सारे के सारे छीने जा रहे हैं। रोजाना कोई ना कहीं, चाहे किसी भी लेवल पे लो, चाहे पार्लियामेंट में लो, असेंबली में लो, जहाँ भी कानून बन रहे हैं तो उन कानूनों में हमारे देखने वाले हमारे एमपी एमएलए या कहीं भी उनका प्रोटेक्शन नहीं हो रहा है। रोज कोई न कोई नए कानून आ जाते हैं, जैसे अब प्राइवेटाइजेशन का कानून आ, आ गया, कभी शिक्षा का कानून आ रहा है, कभी कुछ जो पब्लिक सेक्टर तक बेचने का आ रहा है। तो इन सब के होते रिजर्वेशन हमारी जा रही है, हमारे जो नौकरियां खत्म हो रही है, शिक्षा महंगी होती जा रही है, स्वास्थ्य महंगा होता जा रहा है। हम कहाँ जाएंगे? हमें पढ़ने के लिए स्कूल शिक्षा है, स्कूल का भी प्राइवेटाइजेशन हो रहा है। स्कूल जो है सरकारी तंत्र का काम होता है, सरकारी सिस्टम को प्रमोट करना, उसको सपोर्ट करना। हो रहा है उल्टा, कब से होता आ रहा है कि प्राइवेटाइजेशन को बढ़ावा मिलता जा रहा है। तो हम हमारे हम कहाँ जाएंगे? संविधान क्या कहता है? संविधान तो हमारे लिए है, हम लोगों के लिए हमने बनाया है, लेकिन हमारे लिए कुछ नहीं हो रहा। कुछ लोगों के लिए सब कुछ हो रहा है, अगर हो रहा है तो सारी नीतियां वैसी बनाई जा रही है। और दूसरा, अगर हम आम जनता में या हम देखें तो रोज हमारे साथ जुर्म ज्यादतियां बढ़ती जा रही है, रोज बलात्कार की घटनाएं बढ़ रही है और हर तरह के कहीं मारपीट हो रही है, हमारे अधिकारों पे हनन हो रहा है, इवन बोलने तक की आज़ादी तक छीनी जा रही है, पीने के पानी तक, घोड़े पे चढ़ना या शादी ब्याह में जो भी जैसे है, सब घटनाएं हमारे सामने आ रही है। तो क्या संविधान का जो एक परिकल्पना थी या जो हमारे जो आज़ादी के लिए जितनी कुर्बानियां दी गई और उसके बाद संविधान का बनाते हुए जो मेहनत की गई और संविधान में जो सारे प्रोविजंस किए गए, क्या कुछ हो रहा है? क्या आप डेली हम प्रियम्बल पढ़ते हैं उद्देशिका, सिर्फ उद्देशिका को देखें तो उसके एक एक वर्ड को देखें, हम कोई भी चीज, हमें एक छोटा सा एक वोट का अधिकार, वो भी अब लगभग हमारा जो है ना इच्छा से कुछ नहीं हो रहा है, उसमें भी वो भी नहीं हो पा रहा है। उसके अलावा कोई भी चीज नहीं हो रही है। भाईचारा हमारा खत्म होते जा रहा है, घृणा बढ़ती जा रही है। राष्ट्र निर्माण की जो बात थी वो कहाँ हो रही है? राष्ट्र निर्माण कोई देश की सीमाओं से नहीं बनता। देश में जो लोग हैं जो वो उनकी सोच क्या है, उनकी डेवलपमेंट क्या है, उससे राष्ट्र निर्माण बनता है, होता है। तो वो सब उनके पीछे रीजन क्या है, ये सब हो रहा है। उसमें रीजन यही है कि हम बिखरे हुए हैं। कब से बिखर रहे हैं? बाबा साहब ने हमें जी पहले तो चलो जितने बिखरे थे, बाबा साहब ने हमें चार ग्रुप्स में बांटा, S C, S T, O B C और माइनॉरिटी भी है। लेकिन हमने क्या किया, हमारे संगठनों ने, पार्टियों ने क्या किया, वही जातीय संगठन बना दिए, वर्गीकरण कर दिया, या धर्म के नाम पे संगठन बना लिए, या फिर पार्टी के नाम पे भी उनको भी हम संगठन ही कह सकते हैं, दल बने हुए हैं। हमारे एमपी एमएलए उन्हीं दलों की बात करते हैं, या कोई भी एमपी एमएलए दूसरे हैं, शासक वर्ग बना हुआ है एक, शासक और शोषक, शोषक, शासक, शासक है वो शोषण करने का, हम शोषित है। तो ये सब कैसे दूर हो सकता है? ये जब ही दूर हो सकता है जब हम इकट्ठे हों, संघ शक्ति, तभी हमारी ताकत बनेगी। लेकिन हो क्या रहा है, आज हम देखें तो उनतीस लाख संगठन बने हुए हैं और उनतीस लाख में से चार लाख संगठन जो है वो एक्टिव है। वो कभी ना कभी कहीं ना कहीं साल में एक बार, दो बार, चार बार कहीं ना कहीं प्रोग्राम भी करते हैं, पैसे समाज से लेते हैं, अलग अलग हर हर वर्ग में है ये संगठन, और उस अपने वर्गों से या जो भी जाति के आधार पे या धर्म के आधार पे पैसे लेते हैं, उसके बाद कार्यक्रम करते हैं, वाहवाही मंच और माइक की बात करते हैं, वहाँ किसी को बुलाते हैं, उनकी फूलमाला की बात होती है, उस पर खर्चा होता है, वो पैसे हमारे होते हैं हम जनता के, लेकिन असलियत में कुछ कुछ हमारे अधिकारों की रक्षा नहीं होती है, कुछ भी है। आज छोटे छोटे शहरों में मैं अपने यहाँ हिसार की बात करूँ या हरियाणा की बात करूँ, जगह जगह रविदास भवन बने हुए हैं, Ambedkar भवन है, कबीर भवन है, लेकिन वहाँ क्या हो रहा है, वो बिल्डिंगें बनाने के लिए कभी किसी को बुला लेते हैं, कभी किसी को बुला बुलाते हैं, उनका जो है महिमा मंडन करते हैं थोड़े बहुत पैसे के चक्कर में और पैसे ले ले, उनके अगेंस्ट रोष दिखाना चाहिए हमें। ये क्या मतलब जब हमारे उधर से हमें थोड़े पैसे दे दिए, क्या हो गया, हमारे अधिकार उधर से जा रहे हैं, वो बैठे क्या कर रहे हैं। तो हम लोग वो अगर रोष दिखाने के बजाय उनका अगर महिमा मंडन करेंगे तो ये हमारे जो संगठन है वो क्या कर रहा है, एक मीडिएटर का काम कर रहे हैं। सरकारों या जो जो भी है उसके और जनता के बीच में एक ऐसी कड़ी बने हुए हैं जो सच्चाई को सामने नहीं आने देते। अब मैसेज क्या जाएगा, वो तो खुद से ठीक है, जन इस नाम पे अपना इकट्ठा कर लेते हैं समाज को, ऊपर कोई मैसेज क्या जाएगा, ठीक है ओके हमारे साथ है। जबकि होना चाहिए, हमें रोष दिखाना चाहिए कि हमारे अधिकार कहाँ है, क्यों प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, हमारी नौकरियां क्यों हो रही है, कहाँ जा रही है, क्यों शिक्षा महंगी हो रही है, क्यों स्वास्थ्य महंगा हो रहा है। इसलिए ये लगा कि ये संगठन और जो है हमारे रिप्रेजेंटेटिव है, ये हमारे लिए कुछ नहीं करेंगे, ये अपने मतलब के लिए अपना कोई ना कोई इनका जो है ध्येय होता है उस उसके लिए आते हैं हमारे पास। नाम तो लेते हैं कि हम समाज का काम करेंगे, आएंगे इकट्ठे हो के पैसे लेंगे, ये कार्यक्रम करना है, ये कार्य इससे ये फायदा है, ये होगा। एक्चुअली में उनका ध्यान कहीं और होता है। आज वो कोई पद, पद प्रधान की बात करते हैं, फिर उनके मन में होता है कहीं ना कहीं मुझे एमपी एमएलए की टिकट मिल जाएगी, फिर सोचते हैं कि मंत्री, मतलब अपना ही सब कुछ। और जो ये बनाए जाते हैं अपने इस तरह के संगठन, वहाँ रोज लड़ाइयाँ होती है, लड़ाई के घर बने हुए हैं, रोज जो है पद और प्रधानों की लड़ाई है, प्रधानों की लड़ाई में अपना एक से दो, दो से चार, ऐसे ही, इसीलिए ऐसे करते करते संगठन बने हैं। तो हम लोगों को अब we the people को ये इकट्ठा होना पड़ेगा, तभी हम, अब ये लग रहा है कि हम लोगों को अपने अधिकार खुद ही बचाने पड़ेंगे। जो आम जनता है, आम लोग है, वो अपना अधिकार बचाएंगे। इस पर्पज से ये we the people जो है एक संकल्पना है जिसको सोच के लोगों में एक कंसेप्ट पहुंचाने की ये काम है कि सब लोग ये समझें कि हम अपना अधिकार बचा खुद ही सकते हैं और उसको अधिकार बचाने के लिए इकट्ठे होना पड़ेगा। इकट्ठे होने के लिए कुछ नियम है, हमें उन नियमों को भी मानना पड़ेगा, क्योंकि घर में या कहीं भी परिवार में दो लोग या समाज में चार लोग, वो इकट्ठे कब होंगे, इकट्ठे कैसे होंगे? उनमें छोटी छोटी बातों पे आपसी झगड़े रहते हैं। कभी मतलब कह सकते हैं हम आप आपसी कलह है, कोई हम नशा की बात कर सकते हैं, वो नशा है, कुछ न कुछ आपस में आपसी छोटे छोटे झगड़े हैं, कोई झूठ बोलना, कोई और तरह के, कोई पैसे पे झगड़ा है, कोई मान सम्मान पे झगड़ा है। तो इस तरह के जो झगड़े हैं, ये ये बाधाएं हैं हमारे आपसी जो है सहयोग संघ में आने की। उन बाधाओं को दूर करना है, उसको दूर करने के लिए हमें पंचशील को मानना है। पंचशील का यहाँ पे कहीं ना कहीं रोज प्रचार होता है, तो क्या है, शीलवान बनना है हमें।
हम अगर सदाचारी होंगे, ठीक होंगे, तो परिवार में आपसी मेल जोल अपने आप ही बढ़ेगा, भाईचारा बढ़ेगा। पंचशील मानना मतलब हम सब संघ की जो संकल्पना है, जो हमारा पुराना संघ, उसको मानेंगे, संविधान को मानेंगे। संविधान पूरा पूरा क्या है? संविधान पूरा पूरा धम्म का जो प्रतिबिंब है। तो अगर हम संविधान को मान रहे हैं, संघ को मान रहे हैं, संघ के नियमों को मान रहे हैं, तो हम हमें आसानी रहेगी संघ में आने की। जब हम इकट्ठे होंगे तो हम जीत जाएंगे, क्योंकि हमारे सामने पूरे एग्जाम्पल है, पहले से भी है, छोटे छोटे एग्जाम्पल सबने पढ़े हैं, पढ़े हैं तो फर्स्ट सेकंड में भी पढ़ते हैं कि कह सकते हैं किसान ने गट्ठे वाली कहानी है, एक तिनके को तोड़ने की बात थी, सबने तोड़ दिया, जब इकट्ठे हो गए तो गट्ठा वो नहीं टूटा। तो इस तरह की छोटी छोटी बिल्कुल ही हम रोज सुनते हैं, लेकिन उस, उस पर ध्यान नहीं दे रहे हम बिल्कुल भी, फिर भी हम बिखरने की तरफ बढ़ते रहते हैं। तो हम इकट्ठे होंगे तो जुड़ेंगे तो जीतेंगे, अदरवाइज तो दो अप्रैल की घटना जैसे है, उस टाइम कोई नेता या कोई संगठन किसी ने, यहाँ तक कि भी हुआ कि जो संगठनों के बड़े बड़े संगठन थे उनके नेताओं ने तो यहाँ तक कह दिया था कि हमारा कोई संबंध नहीं है अभी इस आंदोलन से। बिना नेता कैसे कोई चीज मतलब सफल हो सकती है? कहाँ है लीड, कहाँ है? लीडरलेस आंदोलन है ये, इसका कुछ नहीं हो सकता। लेकिन हम हम लोग जो हमारे खून में है संघ में आने की, सब अपने संघ में आए, सड़कों पे आए, प्रदर्शन किया पूरा शांतिपूर्वक से, ठीक है, छोटी मोटी घटनाएं तो होगी जब इकट्ठे होंगे तो हमारा एक अधिकार बच गया, जो हमारा कह सकते हैं कि संविधान में S C S T act था वो वापिस आ गया। इसी तरह अगर हम बात करें किसानों की अभी, तो कैसे जीते हैं? अगर वो बत्तीस संगठन थे, अलग अलग रहते, तो क्या उनका जो ये कानून थे जो गलत समझ रहे थे हम लोग या किसान लोग सही में भी, तो क्या ये वापस होते हैं? लेकिन पूरा संघर्ष किया और संघ के शांतिपूर्ण तरीके से इतनी कुर्बानियां दी किसानों ने, लेकिन उन्होंने क्या बत्तीस संघ संगठनों ने संघ बनाया। तो हमें भी वो संगठनों को संघ बनाने की जरूरत है, लेकिन हमारे संगठन पता नहीं कहाँ क्या सोच रहे हैं, आज भी उसी तरह वो कह सकते हैं प्रतिष्ठा और प्रधानगी में उलझे हुए हैं, इकट्ठे नहीं हो रहे हैं। इकट्ठे होने के नाम पे उनसे बात करें तो ठीक है आ जाएंगे, लेकिन मैं भाई प्रधान कौन होगा, फिर मंत्री कौन बनेगा, सीएम कौन होगा, पार्टियों की बात करें वो ये बात सोचते हैं। तो ऐसे तो ये भावना से तो इकट्ठे नहीं हो सकते। तो इकट्ठे तभी हो सकते हैं धम धम पे चलेंगे, पंचशील का नियमों को पालन करेंगे, मंच प्रतिष्ठा, प्रधानगी, इन चीजों से ऊपर उठेंगे और तब इकट्ठे हो सकते हैं। तो हम आम लोग हैं, हमें तो ये सब चीजें नहीं है, और है तो हम इस संघ में आगे नियमों को पालन करते हुए जब इकट्ठे होने की भावना आ जाएगी, भाईचारे की भावना होगी, तो हम इकट्ठे होंगे और ताकत बनेगी तो हम जीतेंगे और हमारे सारे अधिकार हम हम अपने आप बचा सकते हैं। और इसमें जो जुड़ने की संघ के नियम है वो मान्य है। जो भी मीटिंग होती है हम कोशिश करते हैं उसमें बिल्कुल खर्चा ना हो, फ्री ऑफ कॉस्ट मीटिंग हो, सब अपना खाना लेके आते हैं, शांति से वहाँ बैठते हैं। जो भी जगह हम फ्री ऑफ कॉस्ट या कम से कम पैसे में, चाहे हमारा Ambedkar भवन है, रविदास भवन है, कबीर भवन है, गुरुद्वारा है, या पार्क में बैठ के हम अपनी मीटिंग करते हैं। नीचे बैठना तो सब नीचे बैठेंगे, बराबरी है, और अगर कुर्सियों पे बैठना है तो सभी कुर्सी पे बैठेंगे। कोई ये नहीं है कि ये एक आदमी अपने ऊपर मंच पे बैठा है, बाकी ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पे। और सारे जो भी पैसे खर्चा होगा वो सब बांट के करेंगे। पहली बात तो अपने घर से खाना पानी लेके आएंगे, अगर फिर भी कोई पैसे की बात आती है तो वो फिर कंट्रीब्यूटरी है, सब शेयरिंग करेंगे। और हर आदमी अपना खाना जब घर से लाएगा अपने लिए लाएगा और दो पराठे अपने दूसरे साथियों के लिए, ताकि कोई ऐसा साथी हो जो इधर उधर से आ जाए, बीच में से आ जाए या कोई कारणवश ना अपना खाना ले पाए। वहाँ फिर खाना इकट्ठा होता है एक जगह, उसके बाद वो संघ का खाना हो जाता है। उसमें किसी का ये नहीं है कि मेरा है ये ये उसका है, अच्छा था बुरा था। संघ का खाना है, सब भाईचारे से अपना इकट्ठा है, तो उससे भाईचारा बढ़ता है। कोई और कोई व्हीकल का खर्चा है वो शेयरिंग है, तो यहाँ पे किसी तरह का कोई खर्चा नहीं है। अब संघ का किस लिए पर्ची, कोई पैसे नहीं, किस लिए पैसे इकट्ठे करने हैं, ना जरूरत है ना करेंगे। संघ कभी पैसे इकट्ठे नहीं करेगा। जो खर्चा है इमीडिएटली उस टाइम कोई कार्यक्रम करना है, लगभग जितना हो शेयरिंग करेंगे। इसी तरह संघ के नियम है कि संघ कभी पार्टी नहीं बनाएगा, कभी पॉलिटिक्स में नहीं जाएगा। क्यों जाएगा, कि जरूरत भी नहीं है। हम तो इकट्ठे हैं, कोई भी पार्टी होगी, कोई सरकार होगी, इकट्ठे होंगे तो हमारी बात अपने आप मानी जाएगी, हमारे जो भी अधिकार है वो बचे रहेंगे और और है वो भी हमारे वापस हो जाएंगे अगर इकट्ठे होंगे तो। तो ये संघ में बहुत बड़ी ताकत है, इसे समझें। और यही हमारा डेली का कंसेप्ट है। जुड़ेंगे हम जीतेंगे, जिद है जुड़ने की, जुड़ के रहेंगे, संघ में रहेंगे, संघ को बढ़ाएंगे, संघ को ताकतवर बनाएंगे, सब मिलेंगे तभी जीतेंगे। जब जब जुड़ेंगे, हम जुड़ते हैं तभी तभी जीतते हैं। जब जब हम जुड़ेंगे तब तब जीतेंगे, जितने जुड़ेंगे उतने ही जीतेंगे। तो सारे जुड़ेंगे हम, जिद है जुड़ने की, जुड़ के रहेंगे। धन्यवाद, thank you.
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु साधु।